जान लगा दो या जाने दो, जान लगा दो या जाने दो। तो मेरे साथियों, जान लगा देना लेकिन जाने नहीं देना। नमस्कार साथियों, मैं rajkumar आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार PVRstudy में। उम्मीद है कि सब कुछ बढ़िया चल रहा है और आपको हमारी आवाज़ बढ़िया आ रही। तो एक बार सभी यस लिख के कमेंट करें फटाफट, यस यस यस। सब कुछ अच्छा है। आज थोड़ा स्क्रीन ज़्यादा बड़ी दिख रही होगी, टाइम नहीं है इसको मैनेज करने के लिए, मैंने जाने दिया, इधर साइड में लिखूंगा, वैसे आपसे छुपाना क्या है ना। तो मेरी आवाज़ अच्छी है, वॉइस में कोई प्रॉब्लम नहीं, ठीक है। Neeraj Vishwakarma ji good evening, Saavdhan India good evening, Aarav, Archana Sharma, Rohit Singh, around army, Ankit, Yogesh, Satyam, Priyanshu, Prashant, welcome, सभी का बहुत बहुत welcome. एक मिनट रुकना थोड़ा सा, आ गए सभी। सिया दुबे, बाबी देवल, प्रशांत वर्मा, अनिल, कल्पना, ठीक है। बेसिक पढ़ रहे थे ना आप, जीरो लेवल से पढ़ रहे थे? एक बार बोल दें यस। हाँ, जीरो लेवल से पढ़ रहे थे, ठीक है। कल क्या क्या पढ़ा आपने? लगभग सब कुछ पढ़ लिया है ना। आज ये लाइव कौन सा है? लाइव नंबर 8 है। इस बैच का नाम है आजादी महोत्सव। मैं आपसे एक छोटा सा सवाल करूंगा, एकदम प्यारा सा, नन्हा सा, कि 15/13 एंड यहां पर अगर मैं बात करूं 7/2, इन दोनों में कौन बड़ा है बताइए? इन दोनों फ्रैक्शन में कौन बड़ा है? अगर इसको Q नाम दे दिया, इसको P, तो P और Q में कौन बड़ा है? फटाफट आप सभी जवाब दीजिए और मैं आगे बढ़ता हूं। ठीक है, बहुत अच्छे, very good. Kavita Singh good evening. आइए सुनिए, हम मेन पॉइंट पे चलते हैं। ये बैच का नाम है आजादी महोत्सव। इसमें अब तक आपने फ्रैक्शन पढ़ लिया, यानी भिन्न, भिन्न पढ़ लिया है। भिन्न में जोड़ घटाना गुणा भाग जो भी था लगभग सब कुछ पढ़ लिया। बचा क्या फिर इसके आगे? आज आप पढ़ेंगे वर्ग और घन।
आप में से किसी को 14 का स्क्वायर याद है? एनीवन कोई बता सकता है 14 का स्क्वायर? जवाब दीजिए फटाफट और दबा के शेयर कीजिए भैया, बाबू शेयर जरूर करिए। 100 प्लस लाइव जाना चाहिए, 100 प्लस उससे कम नहीं। हाँ तो ये आप बताओ, उसके बाद तब तक मैं इसको लिखता हूं थोड़ा अच्छा सा। ओके अच्छा है, ठीक है। Sarika very good, Manoj Saroj, Rohit Vishwakarma, आप नई नई आईडी बनाते रहते हो बाबू, नई नई आईडी खूब चेंज करते रहते हो, एक ही नाम से फिर उसको यहाँ पर मॉडरेटर बनवाते हो, है ना। बिक्की कोई रेफरल कोड नहीं डालना है एप्लीकेशन में, उसको आपको टिक ही नहीं करना, छोड़ देना है। आइए अब बात करते हैं साथियों, जैसे अगर आप math पढ़ोगे तो उसमें कंपटीशन लेवल का पढ़ोगे तो बहुत सारे कैलकुलेशन करने पड़ते हैं। तो जो वर्ग और घन की कहानी है, इसकी मैं एक ट्रिक बताऊंगा, आपको वर्ग याद नहीं करना पड़ेगा, सब याद हो जाएगा, एकदम जापानी ट्रिक, समझ रहे हो। लेकिन उसके पहले एक चीज और समझना है। वो क्या समझना है? वो ये समझना है मेरे भाई कि हर जगह ट्रिक लगाना अच्छा नहीं होता है। जब थोड़ा बहुत फीवर होता है इंसान के शरीर में ना, तो उसको दवाई ठूस ठूस के खिला दो तो ये अच्छा नहीं है। हल्का फुल्का फीवर आराम से ठीक हो जाता वैसे भी। तो वैसे जो वर्ग वाला जुगाड़ है, आप 50 तक का वर्ग याद कर लीजिए, 50 के नीचे की संख्या में ट्रिक लगाने का कोई ज्यादा फायदा नहीं होता है। 50 के ऊपर ट्रिक लगाते हैं, जैसे इक्यावन हो गया, 60 हो गया, पैंसठ हो गया, ठीक है। और घन 20 तक, 20 तक आपको घन याद होना चाहिए, उसमें कोई ट्रिक नहीं लगाना है, उसके ऊपर लगाना है। आइए सुनिए सुनिए, वर्ग सबसे पहले बात करेंगे जिसे इंग्लिश में स्क्वायर बोलते हैं। मैं आपको एक ट्रिक बताऊं सबसे पहले, जैसे ये 64 है ना, 64 का स्क्वायर कितना होगा लगभग लोगों को नहीं पता होगा, तो मैं इसका आपको एक ट्रिक बताऊंगा, ठीक है, लेकिन उसके पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीजें और समझ लीजिए।
इसका ट्रिक ये है मेरे भाई, अगर इसको ए माने और इसको बी माने, पहली संख्या को ए दूसरी को बी माने, तो इसका ट्रिक बनेगा ए का स्क्वायर टू ए बी और बी का स्क्वायर, ये ट्रिक बनेगा, समझो। अब चौसठ में मैंने क्या किया, इसको लाके मतलब रख दिया, इसको ऊपर वाला चाहे मिटाई दो। अब जहां पर ए है वहां पर छह, तो यहां पर छह का स्क्वायर, ऐसे लाइन टू, ए की जगह पर छह, बी की जगह पर चार, समझना। छह का स्क्वायर छत्तीस, दो छंग बारह चौक अड़तालीस, अड़तालीस ऐसे होता ना भैया, आप जो आठ है इसको बड़ा सा लिखोगे बस, ये फोर छोटा सा लिख लो, ये इसके नीचे हासिल है इसका, ये जुगाड़ है, समझना, ट्रिक है। अब चार चौक सोलह, यहां का छह बड़ा लिखो, वन हासिल, समझना। अगले में क्या करोगे, नीचे लाइन में ये छह ऐसे रहेगा, इसका एक हासिल इसमें जुड़ जाएगा मेरे भाई, नौ हो जाएगा, इसका चार हासिल इसमें जुड़ जाएगा, छह चार दस का जीरो, हासिल आया एक और तीन एक चार, ये चार हजार छियानवे आंसर आ जाएगा। मोबाइल में करके देखो, मोबाइल में करके देखो सही जा रहा है कि नहीं, बताओ एक बार, अच्छा जा रहा है ना, कोई दिक्कत नहीं किसी को? इंटरनेट जिनका सही नहीं है बाबू, उनको क्वालिटी अच्छी नहीं आ रही होगी, अपना इंटरनेट सही करिए, आप इंटरनेट सही करिए। एक बार बोलो यस, ये ट्रिक समझ में आया। मैं और ट्रिक अभी बताऊंगा आगे, आप बेसिक पढ़ रहे हो, ट्रिक नहीं पढ़ रहे हो, लेकिन ये बेसिक का हिस्सा इसलिए पढ़ा रहा हूं। एक और सुन लीजिए, जैसे मान लीजिए मैंने ले लिया सेवेंटी टू, मोबाइल में करके बताओ इतना आ रहा है कि नहीं। हरीश, निजामुद्दीन, ईश्वरदीन, नीलम राजपूत, कविता सिंह, जिनको कोई इंक्वायरी है नीचे नंबर चल रहा है बाबू, आराम आराम से धीरे धीरे देखो, उसे नोट करो ध्यान से देख करके, उस पर संपर्क करो दिन में दस बजे के बाद। इसका ट्रिक देखिए, ए का स्क्वायर ये ऐसे आब्लिक करके टू ए बी आब्लिक बी का स्क्वायर, ये ट्रिक इस पे लागू होता है, समझना। यहाँ पर जो ए है वो पहली गिनती है, जैसे दो गिनती का है ना ये, दो अंक। तो ए पहला अंक है, बी दूसरा अंक है। ए का स्क्वायर यानी पहले अंक का स्क्वायर। टू पहला अंक यानी ए, दूसरा अंक यानी दो, और दो का स्क्वायर। समझ रहे हो कि नहीं? क्लियर हो रहा है ना? अब देखो आगे, सेवन का स्क्वायर कितना हो जाएगा बाबू? फोर्टी नाइन। दो सते चौदह दूना अट्ठाईस, अट्ठाईस का आठ यहाँ लिखोगे बड़ा सा और दो छोटा सा लिखोगे, ये दो दूना चार, ये अकेला है, इसके आगे पीछे तो कुछ है नहीं, तो ठीक है, हो गया। अगली लाइन में क्या करोगे, ये फोर ऐसे रहेगा, ये आठ देखो इसमें कोई हासिल नहीं था तो ये आठ ऐसे उतर जाएगा। अब ये दो हासिल इसमें जुड़ जाएगा मेरे भाई ग्यारह, अब ग्यारह का एक हासिल एक, चार एक पांच, ये आंसर आ गया। सभी बच्चे कैलकुलेटर से करके बताओ क्या 72 का स्क्वायर ये सही है कि नहीं? एक बार बोलो सभी, आ रहा है कि नहीं? मोबाइल में कैलकुलेटर में करके देखो, 72 का स्क्वायर इतना आ रहा है। ये तो मैं समझाने के लिए चार लाइन में किया, बाकी आप एक लाइन में कर सकते हो। अब आइए, ये ट्रिक आप समझ गए पहले, अब हम बात करते हैं मेन पॉइंट पे चलते हैं। जिनको समझना है बाबू इस क्लास को पूरा देखना है। मैं math से आपकी मोहब्बत करवा दूंगा, वो अच्छी वाली। आंखों में नींद न दिल में करार, ये math भी क्या चीज होती है यार, आप यही गुनगुनाओगे, लेकिन टाइम दोगे तब। जिधर टाइम दिया जाता है उधर सुधार होता है, उधर ही विकास होता है। कुछ लोग मोबाइल में घुसे रहते हैं, मोबाइल के कीड़ा बन जाते हैं, देखे हो ना, तो आप इसमें घुस जाओ ना एक बार। आइए, वर्ग का मतलब होता है किसी भी गिनती का दो बार गुणा करना। जैसे वन का वर्ग मतलब वन इंटू वन, टू का वर्ग मतलब टू इंटू टू, फाइनल में ये वन ये फोर। वैसे तीन का वर्ग तीन गुणा तीन। सबको याद रहना चाहिए, मैं बोलूं पटाख दे आंसर दीजिए।
चार का वर्ग चार गुणा चार सोलह, पांच का वर्ग पांच गुणा पांच पच्चीस, छह का वर्ग, इसको लिख लीजिए फटाफट, कम से कम आपको पचास तक स्क्वायर याद रहने चाहिए। इसी तरह से सात का लिखिए, जल्दी करें, हो गया डन, बहुत अच्छे भाई। मनोज क्या मुसीबत आ गई, लक्ष्मी कुमारी, कविता राजपूत, सबको याद है पक्का? अच्छा आठ का वर्ग बताओ फिर इसी लगे हाथ, आठ गुणे आठ कितना आएगा फट से बताओ। नौ का एट एट जा सिक्सटी फोर, बहुत अच्छे लक्ष्मी कुमारी सबसे पहले जवाब। टेन का कितना होगा? टेन इंटू टेन यानी नाइन इंटू नाइन कितना? Eighty one, ten into ten hundred. देखो द, आ, एक चीज बताओ आप ईमानदारी से, कितने तक का वर्ग याद है ईमानदारी से बताओ। दस तक कितनों को याद है हाथ उठाओ। बीस तक कितने को याद है ईमानदारी से बताना। जैसे अगर कोई पूछे सात सत्ता तो कह दो उनचास, फटाक दे, जैसे कहते हैं ना फलाने तो आपका नाम है वो, तो नाम तो पूछना नहीं पड़ता ना कि रुको मम्मी से पूछ के आते हैं। मुझे दो मिनट टाइम देना, मैं कैमरे की बैटरी चेंज करूंगा, दो मिनट नहीं लगेगा, आधा मिनट, अंधेरा होगा एक बार, भागना नहीं। अब बताओ दिखा? बैटरी चेंज हो गई ना, दिखा ना? आ गए ना हम फिर से। वंदना यादव बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड।
ट्वेल्व का square twelve into twelve equal one forty four. क्यों, सही जा रहा है कि नहीं? इसी तरह से थर्टीन का लिख लो चुपचाप सभी, लिख लीजिए जल्दी जल्दी फटाफट। बेसिक पढ़ना है ना, बेसिक पढ़ना है ना, बेसिक पढ़ना है तो मेरी बातें समझना है, सुनना है। मैं इधर लिख रहा था तो इधर दिख रहा था, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी, आगे मिटाता हूं। बहुत जल्दी करें, मैं मिटा रहा हूं। फोर्टीन का स्क्वायर कोई बताएगा एक्स्ट्रा में? शोभित वर्मा बहुत अच्छे, सागर सैनी बहुत अच्छा, वेरी गुड। मार्कर बहुत सारे खराब हो जा रहे थे इसलिए इनको रगड़ रगड़ लिख रहा हूं, क्योंकि अब मार्कर जो है यूज में नहीं आने वाले हैं। Fourteen into fourteen equal one nine six. Fifteen का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होगा क्या, सही लिखा हूं? सीनू कुमारी बहुत अच्छे सीनू, वेरी गुड। ठीक है भैया। सोलह का स्क्वायर सिक्सटीन इंटू सिक्सटीन दो सौ छप्पन होगा ना। मार्कर थोड़ा दबा के लिखना चाहिए, ये सिखा रहा है, नहीं तो नहीं चलता है। सत्रह का कितना होगा? सत्रह का स्क्वायर सत्रह इंटू सत्रह। देखो अब नहीं याद, इसके आगे कठिन हो रहा है ना, लगभग लग रहा है। हाँ क्यों भाई, सत्रह का दो सौ नवासी होगा क्या? देखो सही जा रहा है क्या? देखो ऐसे कर लेते हैं, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस का नौ हासिल ग्यारह, सत्रह एकम सत्रह, सत्रह दस सत्ताईस एक अट्ठाईस, सही है। ऐसे स्क्वायर बनाया जाता है ऐसे।
समझ में आया ना? कविता गलत है आपका। इसको कर लो बाबू, देखो अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस, हासिल आया चौदह, अठारह इक्कम अठारह, अठारह दस अट्ठाईस, चार बत्तीस। जल्दी लिखिए, आगे बढ़ते हैं फटाफट, बहुत जल्दी लिख लीजिए। चंदन कुमार गौतम वेरी गुड। उधर है बहुत जगह है यार, तो चलो मैं और लिखता हूं, इधर आओ, अब मैं उधर ही लिखूंगा। उन्नीस का स्क्वायर कितना आएगा? उन्नीस का कितना होगा? एक बार करके देखो, उन्नीस नवैया एक सौ इकहत्तर, हाँ उन्नीस नवैया एक सौ इकहत्तर, हासिल आया सत्रह, उन्नीस इक्कम उन्नीस, उन्नीस में सत्रह जोड़ो कितना होगा? छत्तीस। इसी तरह से बीस का, अभी आगे वाला देखो जहां दिख रहा है, बस मैं सामने से हटूंगा सब दिखेगा, don't worry. सात नौ सात सोलह हासिल एक, हाँ सही, और एक दुई कितना होगा? तीन, छत्तीस, सही है ना? ऐसे इसको करोगे क्या होगा? जीरो जीरो दोनों लिख लीजिए, दो दूना चार। ये बताओ ईमानदारी से, आप सभी को बीस तक याद था? एक बार बोलो यस। क्या आपको बीस तक वर्ग याद था? हाँ या नहीं? सच्ची बताना, दिल से बताना, झूठ नहीं बोलना, पक्का ना? इक्कीस का स्क्वायर, इक्कीस गुणे इक्कीस, थोड़ा कम दिख रहा है ना ये, रुको। बाईस का स्क्वायर देखो, इक्कीस का हो जाता है चार चार एक, गुणा कर लेते हैं यार, कैसे देखो, इक्कीस इक्कम इक्कीस का एक हासिल आया दुई, और इक्कीस दूना बयालीस, बयालीस दो चौवालीस। मार्कर में स्याही डाल लें, ये 2018 स्याही है, ऐसे मिल गई थी मुफ्त में, ये खराब है।
किसी को कोई डाउट है तो बताओ फटाफट, नहीं है तो आगे बढ़े। चंदन कुमार गौतम, ठीक है, वेरी गुड। भैया तेईस का बताओ, लगे हाथ। देखो बाईस का क्या होगा, बाईस दूना चौवालीस का चार, हासिल आया चार, बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस चार अड़तालीस। क्यों सही जा रहा है कि नहीं? फोर एट फोर। इसी तरह तेईस का कर लो फटाफट, चौबीस पच्चीस सब। हम्म तेईस का करो, तेईस दिया उनहत्तर का नौ, हासिल आया कितना छः, तेईस दूना छियालीस, चार पचास दो बावन, पाँच सौ उनतीस। श्वेता मैं वही बता रहा हूं, पाँच सौ उनतीस ना। चौबीस का कैसे करेंगे? चौबीस का भाई रीति द्विवेदी, ठीक है देख रहा हूं, चौबीस का नहीं बताया कोई। मंजू सरोज वेरी गुड, आशीष अर्चना, ठीक है ये भी सिंपल है। ट्वेंटी फोर को आप ट्वेंटी फोर से मल्टीपल करिए भाई, चौबीस चौका कितना होता है, चार चौक सोलह, चार दूना आठ एक नौ, चौबीस चौका छियानवे होता है ना, तो छियानवे का छह लिखिए, हासिल आया कितना नौ, और चौबीस दूना अड़तालीस, अड़तालीस दो पचास सात सत्तावन, फिफ्टी सेवन। ऐसे बनाते हैं। पच्चीस का सबको याद है, जग जाहिर है, पच्चीस का सबको याद है, छह सौ पच्चीस। इस तरह से आपको मैंने पच्चीस तक का वर्ग लिखवा दिया। ईमानदारी से याद करना, लिखना जरूर है। श्वेता गोला, तुम बहुत देर में आई हो इसीलिए नहीं तुम्हें समझ में आ रहा है, क्योंकि वो ट्रिक मैं पहले ही बताया था कि जब संख्या बड़ी हो जाएगी तो क्या होगा, लेकिन तुम टाइम पे आओ तब ना। स्टार्टिंग में ही मैं ट्रिक बताया था कि जब संख्या बड़ी हो जाए तो क्या होगा। आगे बढ़े, छब्बीस का छब्बीस का कैसे करेंगे भैया? छब्बीस का मैं लिखूँगा, लेकिन उसके पहले आप सभी सेशन को लाइक करें, फटाफट लाइक करें, देर ना करें, बहुत जल्दी लाइक करें। आइए यहाँ पर। छब्बीस इंटू छब्बीस। श्याम पटेल, इसीलिए तो आपको मैं खेल खिला रहा हूँ, कम से कम आके खेलो तो, खेलो तो आके कम से कम। Very good Nikki Singh, very good Chandan, Manju, Nizamuddin, Shobhit, ठीक है। अट्ठाईस का स्क्वायर, अट्ठाईस गुणे अट्ठाईस। देखिए मैं ट्रिक से भी आपको बताया हूं ना स्टार्टिंग में, याद है कि नहीं? फिर से बताऊं इनकी ट्रिक क्या होती है। ये ट्रिक भी ले, ले लो, ट्रिक से भी ले लो। मान लो पच्चीस का सबको याद है, इसका ट्रिक लगा के देखो। ये बताया हूं ना ट्रिक में, पहला डिजिट का मान ए है, दूसरा का बी है। मैंने बताया था कि पचास से बड़ी संख्या होंगी तो आप इनका यूज जरूर करेंगे। ए की जगह पे यहां पर दो है, दो गुणा यहां पर ए की जगह पर दो है, बी की जगह पर पांच है। ओके, ये हो जाएगा फोर, ये दो दूना चार, पंचे बीस, कितना हो जाएगा बीस ना। इनको ऐसे लिख लो, बीस का जीरो और हासिल जो आएगा दो, उसको ऐसे छोटा सा लिख लो, ठीक है। और ये पचम पच्चीस, पच्चीस का पांच हासिल दो छोटा सा, ऐसे बताया था ना आपको। लेकिन ये पता नहीं इसमें ट्रिक लगेगी कि नहीं, बड़ी संख्याओं में तो लगती है, ये पचास के ऊपर लगती है अच्छे से, पचास के ऊपर तो अच्छे से लगती है। आइए देखते हैं फिलहाल क्या होता है। ये पांच ऐसे रहेगा, ये हासिल जो दो है मेरे भाई, वो क्या होगा? वो आकर के अगली वाली संख्या में जुड़ता है तो ज़ीरो है, ज़ीरो में दो जुड़ेगा तो ज़ीरो ही रहेगा। और फिर फिर क्या होगा? यहाँ पर दो भी तो है। नहीं, ऐसे थोड़ी होता है। सुनो, यहाँ पे हासिल दो है, ज़ीरो में आके जुड़ेगा तो ज़ीरो में दो जोड़ोगे तो दो होगा ना तो यहाँ पर दो आएगा। और इसका जो हासिल एक थी, यहाँ दो बचा था, यहाँ दिख रहा है ना ज़ीरो के नीचे, ये अगले वाले में जुड़ेगा चार में, तो चार में दो जुड़ेगा तो छह, सही तो है, बन तो रहा है, सही तो है, बन तो रहा है। समझ में आया? कोई डाउट नहीं किसी को ना? लिख लो जल्दी से, ये ट्रिक वाला था। तो ये सब आप लोग कर लेंगे, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं, लेकिन मैं लिखवा देता हूं चूंकि हमारी जिम्मेदारी है लिखवाना, तो लिखवा दे रहा हूं, डोंट वरी। चलो चलो भाई, सत्ताईस का कौन बताएगा? सत्ताईस गुणे सत्ताईस, देखो लास्ट में नौ आएगा, ये तो पक्का है, करके देख लो फटाफट। हाँ ठीक है, वेरी गुड, बहुत अच्छे। कमेंट में सबका देख रहा हूँ, कुछ लोग का रिप्लाई भी कर रहा हूँ। आओ, लास्ट में नौ आएगा पक्का है, सात सौ उनतीस, ठीक है। छब्बीस का कर लीजिए, ट्रिक से बताऊं छब्बीस का, ट्रिक में देखो क्या होगा, इसका स्क्वायर हो जाएगा दो यानी चार हो जाएगा, टू ए बी यानी छह दूना बारह और बारह दूना चौबीस का चार, हासिल आया कितना दो, और छह छह छत्तीस का छह, हासिल आया तीन। ट्रिक लगाओगे क्या होगा, ये छह ऐसे ही रहेगा, ये चार तीन जुड़ेगा यहाँ सात, और ये इसमें जुड़ेगा छह, छह सौ छिहत्तर। बोलो सही है कि नहीं? क्या मैं छह सौ छिहत्तर सही लिखा हूं छब्बीस का या नहीं? एनीवन सही ना? चलो भाई सत्ताईस में लगाओ ऐसे ट्रिक। सत्ताईस में ट्रिक लगाओगे तो ए का स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर चार, और two A B, two A B मतलब सात दूना चौदह दूना अट्ठाईस का आठ, हासिल कितना आया दो, और बी का स्क्वायर यानी सात का स्क्वायर उनचास का नौ, हासिल कितना आया यहाँ पे चार। भाई ये नौ ऐसे रहेगा, ये चार हासिल इसमें जुड़ेगा, आठ चार बारह दो हासिल इसमें एक आ गया, हाँ, और हासिल एक वो और दो हासिल ये तीनों इसमें जुड़ जाएगा, सात, सात सौ उनतीस। सही तो जा रहा है?
सही तो जा रहा है ना? अट्ठाईस में ट्रिक लगाओ देखो। ट्रिक ये होती है, लिख देता हूँ। ए का स्क्वायर टू ए बी और बी का स्क्वायर, ये ट्रिक है। ए की जगह पर पहला अंक, बी की जगह पर दूसरा अंक, यानी ए की जगह पर दो, बी की जगह पर आठ। तो दो का स्क्वायर यानी चार, टू ए बी यानी आठ दूना सोलह दूना बत्तीस का दो, हासिल आया तीन, आठ का स्क्वायर यानी सोलह का छह, हासिल आया एक। सिर्फ़ दाहिना अंक लिखना है पूरा, बायां अंक हासिल हो जाता है। तो ये छह ऐसे ही रहेगा। नहीं यार, आठ ढाई चौसठ होगा भाई साहब। चौसठ का चार हासिल यहाँ छह आएगा। तो ये लास्ट में जो आएगा चार आएगा। ये छह इसमें जुड़ेगा हासिल तो ये आठ हो जाएगा। और ये हासिल इसमें जुड़ेगा, सात हो जाएगा। सात सौ चौरासी आएगा ना? कविता सिंह सही है? विपिन, एनीवन किसी का कोई डाउट? उनतीस में ये ट्रिक लगा दो, उनतीस में। देखो भाई क्या होगा, ए का स्क्वायर यानी दो का स्क्वायर चार हो गया, टू ए बी यानी इन दोनों का गुणा करके डबल करो तो नौ दूना अठारह दूना छत्तीस का छह हासिल आया तीन। बी यानी लास्ट वाली गिनती का स्क्वायर करना है, नौ का स्क्वायर इक्यासी का एक हासिल आया आठ, हासिल छोटा लिख देना है। अब ये वन ऐसे का ऐसे ही रहेगा, ये हासिल इसमें जुड़ता है तो आठ छह चौदह, चौदह का चार हासिल एक और ये हासिल तीन, तो तीन एक चार चार आठ, आठ सौ इकतालीस। देखो ट्रिक काम कर रही कि नहीं, ये ट्रिक लगा के आप फटाफट सारा निकाल सकते हो एक तरफ से।
किसी को कोई डाउट है तो बता दो एक बार में। यस, रूट में दो नंबर रूट में मल्टीपल करेंगे सर, स्क्वायर रूट में दो नंबर का रूट का मल्टीपल करेंगे। ठीक है हरीश, वेरी गुड। इसी तरह से तीस का भी कर लेंगे। इसमें किसी को कोई डाउट अब नहीं होना चाहिए। तीस गुणा तीस, इसमें तो ऐसे पकड़ के कर लो, तीस का जीरो में जीरो और तीस तिहाइयां नब्बे, नौ सौ हो गया। मैंने तीस तक लिखवा दिया, इसमें से आज कितने लोगों को याद होगा बताओ। बहुत बहुत थैंक यू। आज एप्लीकेशन में DELED वालों की एक स्पेशल क्लास है, इस वजह से आज रात दस बजे यूट्यूब पे नहीं चलेगा। अगर आपने ऐप में एनरोल किया है तो अच्छी बात है, नहीं किया तो आज ही कर लीजिए। गूगल प्ले स्टोर से PVRstudy app download करिए, ये स्पेलिंग है PVRstudy.